देश को आज मिलेगा अपना पहला स्वदेशी एरक्राफ्ट करियर पियम मोदी नौसियना को सोपेंगे आई एसे विकरांट मेकिन इंडिया के तहित कोचिन शिप्यार्ड में तयार हुआ है आई एसे विकरांट 20,000 करोड की लागत से तयार हुआ आई एसे विकरांट पर 30 लड़ा को विमान होंगे तैनाद 32 मिसाइल और एके 630 तोप सही ताधुनिक तकनीकी से होगा लैस एम मोदी आज नए नौसन है के नए निशान का भी अनावरन करेंगे सुभा 9 बच कर 45 मेट पर होगा कारिक्रम रक्षा बंतरी राजनाथ सिंग, गुरुवार देर शाम पहुचे कोची, आई एसे विकरांट को कमिशन किये जाने की खारक्रम में होंगे शर्ट प्यम मोदी ने गुरुवार को कोची मेट्रो रेल फेस टू कॉलिडोर का शलानियास किया, किरल के सीम विज़यों ने किया प्यम मोदी का विनन दन की फैसला की पीम के बधे की तैयारी में जुटी वीजेपी राष्टिय थेक्ष जेपी नड़ा ने वीजेपी महा सचीवर से मुलाकात की। मैंते शीव मूर्ती के अलावा पांच और लोगों पर भी यौन चोचन का आरूप लगा है मत के होस्टिल का एक वाडन भी आरूपी। मांते शीव मूर्ती ने खुद को बताया निर्दोश कहां उनके खलाप 15 साल से साजिश चल रही है। वकीलों के एक ग्रूप ने की है मांग करनाटक हाई कोट के निगरानी में हुम्मांते शीव मूर्ती की जाथ। मांति शिव मूर्ति की गिरबतारी के बाद करनाथका के कही जगों पर भारी पुलिस बलके तैनाती मठ के आसपास बैरिकेटिंग्स की गई यूपी के सीम योगी का लापरवा अपसरों पर बड़ा एक्शन 73 ओफिसस को जारी किया गया नोटिस यूपी प्रिशासर के दस डिपार्टमेंट हेट, पांस कमिशनर, दस डियम सेट के अपसरों को नोटिस संतोशनक जवाब नहीं देने पर कारवाईते हैं पुलिस के 3 ADG और 5 IG, DIG, 10 कमिशनरेट, SSP और SP को भी नोटिस जारी किया गया, 10 थानों से भी मागा गया जवाब विदान परिशद के सभापती ने तोड़ी मर्यादा, तेरे बच्चों के पता पूरु विधाया, सर्फुद दीन को बताया, जिंदा दिल, कहा अगले चनौ तक हमारे 20-25 वोटर पैदा होगे विदान परिशद के सभापती बनने के बाद सिता मणी में देवेश चंदर ठाकूर के अभी नंदन समहरों का किया गया था, आयोजन का रिकर्म के दौरान मच्ट दिया बयान जारकंड सरकार ने एक महिने के लिए चार्टेट विमान किया हायर, फैसली को कैबिनेट से मनजूरी वीवी आएंपी मुव्मेंट को लेकर चार्टेट विमान की बुकिंग की गई है, दो करोड़ छे लाग से जादा के खर्च का नुमार जारकंड सरकार में पांस सितंबर को बुलाया गया है, विदान सवा का विशे सतरे सरकार कर सकती है, विश्वास मत पारे जारकंड के राज़िपाल से मेरा यूपिये का डेलिगेशन पूछा, सीम क्योदे इस्तिफा गवर्नर ने कहा, दोसे चार दिन में बताएंगे अपना फैसला जारकंड कॉंग्रिस के कारी-कारी अद्धक्ष का बयान, राज़पाल ने मागी कानूनी मदद, सीम के इस्तिफिक की नौबत नहीं आएगी विदायकों के बिखने के सवाल पर जारकंड यूपिये का बयान घर में चोड़ी का डर है, इसलिए हिपाज़त कर रहे है 36 गर के सीम भुपेश बगल का पूर्व सीम रमन सिंग को जवाब का की जारकंड से हमारे गटबंदन के नेता ही आये हैं, बीजेपी दूसरे पार्टी के नेताओं का परण करती है कुल्दीप यादव की 28 साल बाद पाकिस्तान की जेल से वापसी घरवाले उन्हें पहचान नहीं बाए कुल्दीप यादव को 1994 में पाकिस्तान में किया गया था गिरफतार जासुसी के आरुप में हुईते हैं, उम्रकेर मुमे में एक बुजर्ग महिला के साथ मारपीट मेंस कारिकर्टा पर आरुप लगा बुजर्ग महिला को थपड़ मारने के मामले में एक्शन मुंबई की नागपाड़ा पुलिस ने साथ के खलाब के इस दर्श किया मदरसों के सर्वे के यूपी सर्कार मुसल्मानों को परिशान करना चाहती है, कहने जी मदरसों वे सरकार हस्तक शेप नहीं कर सकती यूपी के अलपसंख के कल्यान मंतरी दानिश अंसारी ने कहा कि सरकार के मंच्चा सकरात्मक है, मदरसों की रिपोर्ट सरकार के पास होनी चाहिए हमले बढ़ रहे हैं पटना में जेडी उद अफ्तर की बाहरे तेश कुमार का मशन दोहजार चौबिस वाला पोस्टर लिखा प्रदेश में दिखा देश में दिखेगा दिली विधाल सवा में केजरिवाल सरकार ने जीता विश्वास मत वपक्ष में पड़े 69 और विपक्ष में पड़े 0 वोट कॉंग्रिस को फिर जटका गुलाम नवी आजाद के समर्थन में NSY के 36 चातरे नेताओं का सामुएक अस्तिफा हुआ महराष्ट के मुख्यमतर एकनाश इंदर ने मनेस प्रमुग राश्ठाकरी से उनके आवास पर मुलाकात की महराष्ट के सीम ने कहा राश्ठाकरी के घर गणपती दर्शन के लिए आया है कोई राजनीतिक भेट नहीं है तमिलाडू के सीम एम के स्टालिन का दावा चुनाओं किये तो 70% वोटों को पूरा किया दिली पुलिस ने फरजी रेलवे भरती रैकेट का किया परदपाश मास्टर माइन मोहमद रिजवान से पांच गिरफतार दिली पुलिस ने छे लोगों को हिरासत में पैसे लेकर फरजी न्यूक तिपत्र और पहचान पत्र जारी करते थे अयोध्या में इई रिक्षा से स्कूल जा रही दो नावालिक छात्राओं से बाइक सबार तीन लड़कों ने छिर्खानी की कपड़े भी फाड़े जाच में पता चला कि जिसे पीटा गया है वो मांसिक रूप से परिशान था हाव भाव को देखकर स्थानी लोग देशत में आये गायल शक्स को इलाज की बाद परिवार के हवाले किया गया मारपीट करने वाले लोगों के खलाब कानूनी कारवाई की तैयार यूपी के उन्नाओं में आस्ता से खिलवार का मामला सामनी आया एक यूवक ने ऑनलाइन मूर्तिया मंगवा कर खेट की खुदाई से निकालने की जूटी कहानी गड़ी पुलिस ने आरोफी शक्स और उसके दो बेटों को शांती भंक आरोफ में जेल भेजा पूरे लाके में चर्चा का वर्षय बना हुआ था शेव सेना पक्ष प्रमू को उद्धव ठाकरे ने चिंच पोखली में चिंता मणी गनेश के दर्शन के पुरे परिवार के साथ पहुचे कणपती उत्सो में बहन अरपिता के घर पहुचे सल्मान खान गंपती जी की आर्ति उतारी अरपिता ने पती आयुश के साथ गंपती की पूजा की रितेश देश मुक ने भी अरपिता के घर पर जाके गंपती की दर्शन किये गणवती को भोग लगाने के लिए वडोदरा की एक दुकान में 51 तरह के मोदग तयार किये के बाजार में डिबान में बढ़ी राची के एलबोर टिका चौक पर गड़ेश पूजा पंधाल में अंकिता को दी गई शुधांजली चेमेम सांसद महुआ मांजी भी मौजूद थी वारण असी में गंगा का जलस्तर घटना शुरू हुआ हर घंटे 4 सेंटिमेटर नीचे आ रहा है पानी का लेवन वारण असी में 70 मीटर के निशान के उपर पहुँचा गंगा का जलस्तर कई घट पानी में डूबे काशी विश्वनात कॉरिडोर के निचले हिस्से में पानी भरने के बाद लोगों की एंट्री पर रगी रोग का मनी करने का घाट पर अंतिम संसकार में हो रही है मुश्किल वारण असी जिले के कई गाओं बाड में ढूबे किस रहत कैप में 4000 से जादा लोगों ने शरण दी प्राग राज में गंगा यमुना का पानी घटने के बाद गंदगी और कीचड जमा साफ सफाई में जुटे नगर निगम के करवचार राजिस्थान की उटाइपूर में मुसीबत की बारिश सडकों पर जल जमा उसे लोगों की परिशानी बढ़ी बारी बारिश की वज़े से वैंगडूरू में जुगे जिगर पानी भरा आने जाने वालों को दिक्कत उत्रपरदेश के रामपुर में तैरा की प्रतियोगिता के दोरा ने एक चातर की डूबने से मौत मामले की जाच जारी गवाव पुलिस ने सुनाली फोगाट के बैंक अकाउंट की डिटेनी काली सुभीर के अकाउंट में कितने पैसे थी। इसकी भी जाँच जारी है। सुनाली फोगाट केस की जाँच कर रही स्पेशल टीम गवाव एस्पी बोले हर एंगल से हो रही है चानवें। अंगदा मदर केस पे पुलिस ने तेज की जांच, पुलिस ने पॉक्स वेक्ट की धाराएं दी जोड़ी। दुमका में धाराएं सो चवाली से अभी लागू रहेगी, इस डियम बोले हालात को देखते हुए लेंगे फैसला। दुमका हत्या कांट पर केंद्री बंद्री, अर्चुन मुंडखा बयान, जार्खन सरकार ने समवेदन शीलत और विश्वास नेता दोनों को दिया है। तेजाब एटाक में गंभीर रूप से जुलसी लड़की की एम्स में हुई सर्जुरी जार्खन के चत्रा बुद्वार को दिल्ली लाया गया था। दिल्ली में स्कूल के बार चात्रा को गोली मारने वाला अर्मान गिरपतार साथ दिन बाद आरोपी पखड़ा गया। इन दोर में प्राइवेट कंपणी के साथ करमेचारियों ने जहर खाकर खुदकुशी की कोशिश की सैलरी नहीं मिलने की वज़े से उठाया कदम। वाजियाबाद की बुराद नगर में फूर पॉइजनिंग की वज़ा से पंदरे चात्राओं की तविएद बिग्री अस्पतार में भर्दी। विहार के आरा बकसर हाईवे पर अग्यात हमलावरों ने वेफसाई उसके पत्नी को गूली मारी पत्नी ने अपने पती पर लगाया आरोप वड़िशा में और रिक्षा में मिले दस बंदरों के शव पुलिस ने दो को गिरपतार किया सोने की तसकरी के आरोप में दिल्ली अरपोर्ट के दो करमेचारी गिरफता जबू के जौनिपूर इलाके में अंडर कंस्ट्रॉक्शन बिल्डिंग गिरी बुल्डोजर की मदद से स्टी आरेफ ने हटाया मलबा मुक्तार अंसारी के भाई अफजल अंसारी हाई कोट पहुंचे गाजीपूर MP MLA कोट के आदेश कोदी चुनौती कानपूर में सोना तसकरी मामले में प्यूशन को मिली जमानत 10 लाग के बंट पर बेल दी गई मुसेवाला की हत्या के मामले में कियन्या और अजर बैजान से दो संदेग दी गिरफतार अधिकारियों के संपर्क में भारत पंजाबी सिंगर निर्वीर सिंग की आस्टेलिया में सड़क खासे में मौत एक पुरुश और महिला को किया गया गरफता मदे प्रदेश में आज इवनकार आवास की सजा पाए क्यादियों की जल्दी होगी रिहाए सियम शिवराज नहीं लिहाई के संबन में की मीटिंग केंद्री ग्री मंत्रिय मिर्शा ने इवास पोर्टल लॉंच किया का सुरक्षा के लिए केंद्री सश्यस्त्र पुलिस बल मौजूद स्तम्ध है सुरक्षा कैबिनेट समिती ने LCA Mark 2 विमान पर यूटना को मंजूरी दी एर्चीफ बोले वायुसेना में भी कभी होक्षान मिल भारती वायुसेना में इस्तेमाल किये जाने वाले चीनोंक में कोई समस्या नहीं बोईंग इंडिया क्या ध्यक्ष का बयान रायपूर में होगी 46 से जुड़े संगटनों की वाशिक बैटक 10 से लेके 12 सितंबर तक चलेगी निले में कोरोना के 271 ने मरीज आये सामने एक दिन में तीन मरीजों की मौत है महराष्टे में कोरोना के 781 ने संक्रमित मिले है 24 घंटे में 4 ने दम तोड़ा है अमिता बच्चन का कोरोना टेस नेगटीव आया बिग बी ने ट्वीट करके काम पर वापस लोटने का ऐलान किया कुछ महिनों में मिल जाएगा सर्वाइकल कैंसर का टीका अगर पुना वाला बोले 200 से 400 के बीच हो सकती है इसकी केमत रूस युकरिन यूद के बीच पूरवी रूस में गुरुवार को वस्तोक अव्यास शुरू हुआ भारतिय सेना के गोर्खा राइफिल्स के एक टुकडी को भेजा गया है बोस्तोक मिलिटरी ड्रिल में रूस भारत और चीन सहीत कई देशों की सेना ले रही है हिस्साथ 7 सितमबर तक चलेगी मिलिटरी ड्रिल वस्तोक मिलिटरी ड्रिल में 50,000 सैनिक करेंगे अधवियास, 140 सेयर काफट और 60 वार्शिप से इद 5,000 वेपन सीनिट से ले रही हिस्सा बारती रक्षाम उंत्राले ने जानकारी दी सभ्यास का टागेट भाग ले रही सेने टुकडियो और परिवेक्षकों के बीच कॉडिनेशन बनाना है यूएन इस्पेक्टर्स की टीम ने यूकरेन के जापोरजिया नुकलियर प्लान का दोरा किया नाशनल आटामिक एनरजी एजनसी की चीफ ने प्लान की सुरक्षा घजाई सालिया दूसी राश्ट्रपती पुतिन ने पूर सोवियत नेता विखाइल गौरवचेव गोधी श्रधांजनी मासकों के अस्पताल में जाकर श्रधांजनी दूसी राश्ट्रपती ने अपने ओफिस को बताया विस्तता की वज़े से पुतिन शनिवार को मिखाइल गौरवचों के अंतिम संसकार में शामिल नहीं हो सकता राश्ट्रपती पुति ने तर आखेस्तान के एक स्कोल की ओपनिंग में किया शरकत वीडो कॉनफरेंसिंग के जरिये चातरों से बात कि अमरेका की राश्टेपती जो बाईने ने पूर्व राश्टेपती ट्रम्प पर साधा निशाना का कि ट्रम्प बाद लोक तंथर के लिए खतरनाक पाकिस्तान में बारिश और बार्ट का कैर चारी अब तक 1186 की मौत थी पाकिस्तान में बार्ट से सबसे ज़्यादा प्रभावित है करीब 6.5 लाग गर्वेबती महिला रिलीफ कैम्प में मेडिकल सुविधाओं का भाव जच्पर टिपड़ी करने के मामले में हिम्रान खान को राहत 12 सितंबर तक गिरफ्तारी पर रहेगी रोक भारत ने यूएन में आतंगबाद पर फिर पाकिस्तान की क्लास लगाई पाकिस्तान के खिलाब आक्शियो लेने की अपील तैवान ने चीन का ड्रोन मार गिराया पहली बार ड्रैगन की दादागिरी का जवाब बढ़ा तनाब नियॉक में एक महिला को एक डिटेक्टिव द्वारा धक्का दिये जाने का वीडियो वारेल हुआ पुलिस कर रहे हैं मामले की चांच स्पेन में भारी ओला वरष्टी बीस महिने में एक बच्चे की ओला गिरने से मौत हो ली स्पेन के अलग-अलग हिलाकों में ओले से 20 लोग घायल हुए हैं कई गाड़े और इमारतों को में नुकसान पहुँचा है प्राजिल का पॉलस ताव यूजियम लोगों के लिए खोला गया दस साल से रेनोवेशन चल रहा था GST कलेक्शन में अगस्त में आया 28 परसन का उचाल एक लाग तालीस हजार करोर का हुआ कलेक्शन मुडीज ने भारत की विकास दर का नुवान भटाया 7.07 प्रतिशत की दर से ग्रोथ की जताई संपार सड़क परिवन मंत्राले ने इलेक्ट्रिक बाहनों के बैटरी सुरक्षा मानकों में किया बदलाव एक अक्तूबर से होंगे नई सुरक्षा नियम लागू HDFC बैंक का ऐलान 2023 में महरास्ट में 3000 करमचारी निउक्त किये जाएंगे इश्यक अब के सूपर चार में पहुँचा शुलंका करो या मरोग के मकाबले में बांगलादेश को दू विकेट से हराया सूपर चार में पहुचने वाली थी इस्टी टीम बनी शुलंका भारत और अफगानेस्तां की टीम पहले ही पहुँच गई थी पाकिस्दान और हंकोंग के बीच आज कार्टे का मुकाबला जीतने वाली टीम को मिलेगा सूपर फोर का टिकेट दोनों टीमें हार चुकी अपना पहला मैच कल खेले गए रुमांचक मुकाबले में श्रिलंका ने बांगलादेश को अराया बांगलादेश ने पहले बैटिंग करते विए 184 रनों का टागेट दिया था श्रिलंका ने 20 फे ओवर में 184 रन बना कर जीता मैच कुशल मेंडिस बने मैन आफ दी मैच श्रिलंका की तरफ से हसरंगा और करोना रते ने दो-दो विकेट टिये तिशकना और फनानों ने एक-एक विकेट चटके एशिया कप एक बार फिर हो सकता है भारत और पाकिस्तान को मुकाबला सुपर फो में पाकिस्तान की पहुशने पर 4 से समर को दोनों टीमों में भढ़नत होगी आइसीसी ने एशिया कप में भारत पाकिस्तान की टीमों पर लगाया जुर्माना स्लो ओवर रेट को लेकर मैच फीज का 40 परसंट काड़ा ऐस्ट्रेलिया ने T20 विशुकप के लिए पिछली चैंपियन टीम का ही किया चैन तीम में किया एक बदला और स्विपसन की जगाये टिम में डेविट को क्या गया शामत आस्टेलिया की T20 विशुकप टीम की भारत का करेगी दोरा टीम में सिर्फ एक बदलाओ करते है वार्नर की जगा कैमरून ग्रीन को मौखा मिला T20 विशुकप से पहले ऑस्ट्रेलिया की टीम आएगी भारत टीन T20 मैच की लेगी दोनों टीमे सचिन तेंदूलगर की मैदान पर वापसी होगी रोड सेफटी वर्ल सिरीज में इंडियान लेजन्स टीम करेंगे कप्तानी विश्वकी साथ की में हिसा ले रहे है फीफा विशुका फुटबॉल से पहले ऑस्ट्रेलिया चीम के बैनेजर ने जारी किया रूल वुक खिलाडियों को सोशल मीडिया से दूर रहने और रात में मुबाइल बंद रखने का फर्माद करंजोर ने सोशल मीडिया पर शेयर की फिल्म बर्मास्तर के वीडियो के क्लिप एक लड़ाई के सीन में वरारस्त्र को दिखाया सनी देवल की साइको ट्रिलर फेम चुप का ट्रिलर पास सितंबर को हुगा रिलीज पंजाब में पती ने विधायक पत्नी को मारा सर्यान थपड पत्नी बलजंदर कौर और आम आत्मी पाटी के मले हैं बहस के दौरान पती ने आपक होया चतिसगर के बिलासपुर में एक शख्स की बैट और डंडे से जम कर पिटाई की गई शख्स इलाके में कर रहा था रंगधारी जुसके बाद इलाके के लड़कों ने पिटाई की यूपी के कानपूर में जाबे पर जब कर हुई मार्विट, राप पीने से मना करने पर धाबा कर मचारियों और कुछ लड़कों के बीच हुई हाथा पाई वीडियो वाइरल अभी राते अलाइन्स की फ्राइट में छोटे बच्चे ने होस्टेस मा को दिखाया बोरिंग पास माने बेटी को कले लगाते हुए किया वेलकम सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल क्रिकेटर सुराइश राना बेटे के रियों के साथ घर में खेल रहे हैं क्रिकेटर राना के बेटे की बैटिंग करते शेयर किया गया वीडियो